धान की कई किस्मों में से एक गरमा धान की खेती किसानों के लिए बहुत फायदेमंद होती है। इसकी खेती करके किसान कम समय में अधिक मुनाफा कमा सकते हैं। गरमा धान की फसल को पककर तैयार होने में केवल दो से तीन महीने का समय लगता है। गरमा धान का प्रयोग चूड़ा बनाने में किया जाता है, इसलिए इस धान की किस्म की मांग बहुत अधिक भी है।
धान की खेती के लिए या किसी भी फसल की जब हम खेती करते हैं, खेती की बात करते हैं तो दो चीज़ हम लोग बोलते हैं, वो उसमें है सीड और वीड। सीड मतलब बीज हमारा अच्छा होना चाहिए और वीड मतलब खरपतवार से मुक्त होना चाहिए हमारा ज़मीन, हमारा खेत। पोषक तत्व जो चाहिए उनको उर्वरक का जो इस्तेमाल करते हैं वो अगर सही मात्रा में मिल जाए तो हम अच्छी उपज की प्राप्ति कर सकते हैं। रही बात अब गर्मा मौसम में जो हम लोग धान की बुआई करते हैं तो गर्मा मौसम में धान की बुआई करने के लिए हम लोग पंद्रह जनवरी के बाद स्टार्ट कर सकते हैं। पंद्रह जनवरी से उसकी शुरुआत करके और इसको हम पंद्रह मार्च तक कर सकते हैं। ये उपयुक्त समय है। इस इस समय इसके बीच में जो लोग बुआई कर सकते हैं, दोनों तरीके हैं। एक तो हम सीधी बुआई कर सकते हैं और दूसरा हमारे पास तरीका है कि हम ट्रांसप्लांट कर सकते हैं।
रबी का फसल कटते ही इस धान की रोपाई शुरू हो जाती है और खरीफ सीजन आने से पहले ही यानी दो महीने के अंदर गरमा धान पककर तैयार हो जाता है। इसकी अगेती बुआई फरवरी में और पछेती बुआई मई के आखिर में की जाती है और जुलाई के आखिर या अगस्त के पहले सप्ताह तक पूरी तरह से फसल पक जाती है।
बीज हमारे पास अच्छे क्वालिटी की बीज होनी चाहिए, शुद्ध बीज होनी चाहिए और बीज जो है उसमें रोग और रोग मुक्त होना चाहिए। उस बीज में रोग मुक्त रखने के लिए हम अपने तरफ से भी उसको बीज को उपचारित कर सकते हैं। तो बीज को उपचारित करके लगाएँ वो ज़्यादा अच्छा है, चाहे वो आप कहीं से भी बीज लेते हों। तो हम बात करते हैं बीज को उपचारित करने के लिए हमारे पास कवकनाशी दवा जो है फंगिसाइड, उससे आप उस बीज को उपचारित कर सकते हैं। और अगर आपके क्षेत्र में बैक्टीरिया का अगर प्रकोप ज़्यादा है तो आप वहाँ पर स्ट्रेप्टोसाइक्लिन से उसका ये कर सकते हैं। और फंगिसाइड के रूप में आ, आ, आप बहुत सारे बेवेस्टिन और ये इनका इस्तेमाल कर सकते हैं, या कार्बेंडाजिम जो है उसका इस्तेमाल हम उस जगह कर सकते हैं और उससे बीज को उपचारित करें। किसान भाई गर्मा धान की खेती के लिए जितना से कम दिन से कम दिन का वैरायटी हो, शॉर्ट ड्यूरेशन वैरायटी जो होता है उसका चयन करें। हमारे बिरसा कृषि विश्वविद्यालय के माध्यम से बिरसा विकास विकास बिरसा विकास धान 110 जो है अच्छी वैरायटी है और इसका उपयोग कर सकते हैं किसान, इसको लगा सकते हैं। ललाट है उसकी भी खेती कर सकते हैं, सहभागी है वो भी अच्छी वैरायटी है। तो ये गर्मा धान के बुआई के लिए और रोपाई के लिए दोनों ही कंडीशन के लिए अच्छी वैरायटी है, इन किस्मों का चयन कर सकते हैं।
विशेषज्ञ कहते हैं कि गरमा धान की खेती के लिए पहले उसके बीज को तैयार करना चाहिए। इसके बीज को तैयार होने में भी अन्य धान की तुलना में कम समय लगता है। बीज तैयार हो जाने के बाद खेत तैयार करके इसकी बुआई की जाती है।
बुआई के समय इसके पौधे को 15 सेंटीमीटर की दूरी पर करनी चाहिए।
एक तो हमारे पास जो तरीके हैं कि आप जब लगाते हैं, पटलिंग करते हैं, कादा करते हैं, उस वक्त कादा करके और फिर रोपाई करते हैं। एक तो वहाँ पे आपको सिंचाई लगती है। उसके बाद आप पंद्रह दिन के बाद आपको अनुभव करना होगा कि हमारे खेत में नमी की किस अवस्था में है। आप नमी को देखते हुए पंद्रह से बीस दिन पे पहली सिंचाई वहाँ पे ज़रूरत पड़ेगी। बीस हो, पच्चीस हो, ये ड्यूरेशन है। और हर मिट्टी का और हर जगह का अपना अलग अलग कंडीशन है। कहीं पे जो मॉइस्चर लेवल है, जो नमी का है, वो अच्छा रहता है, कहीं पे नमी ज़्यादा हो जाता है, वो तो टेम्परेचर पर डिपेंड करता है कि तापमान उस जगह का क्या है, इसके आधार पे। और दूसरा चेक करने का तरीका है कि ये जैसे मिट्टी है, यहाँ पे अभी देख रहे हैं ये क्रैक है, तो हमारे खेतों में क्रैक नहीं आना चाहिए। क्रैक होगा, पानी डालेंगे वो अंदर जाएगा, तो इसको रोकना है। ये हमारे पास इसका, इस पर ध्यान रखें, उससे पहले ही हम सिंचाई करना है, क्रैक आने से पहले हम सिंचाई उस जगह। और इसके बाद जो है बीस रोज़, चालीस से पैंतालीस दिन, फिर उसके बाद हम अस्सी दिन से नब्बे दिन, वो लास्ट वहाँ पर इरिगेशन होगा। तो हमारे पास चार सिंचाई अगर होता है गर्मा धान के लिए तो हम अच्छी उपज की प्राप्ति कर सकते हैं।